गुड मर्नी फ्रेंड्स दा यार भारत 89 में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज हमसा चलने है बिरला मंदिर और बिरला मंदर की मंदिर की एक खासियत है जो की मोबाइल वहाँ पर एलाव नहीं है तो हम सब वीडियो बाद में दिख लाएंगा और देखे हमसा दोस्तो बि में मोबाइल भी आप रख सकते हैं जो कि यहां पर मोबाइल ले जाना मंदिर में इलाव नहीं है तो मैं आपको थोड़ा बहुत इसका हिस्ट्री बता देता हूं और इस तरफ मंदिर भी है जो कि आपको बुक इस तरफ मंदिर है और दाइने तरफ मतला राइट हैंड आपको किताब यहां का जो कि आपको मिल जाएगा बाला जी महराज का और मैं आपको यहां का बता दू हिस्ट्री थोड़ा बहुत तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में आप बने रहे और मैं आपको इस वीडियो का हिस्ट्री पूरा बता देता हूं यह देखिए यह जो ह चलिए मैं इसका हिस्ट्री बताता हूँ आपको हैदराबाद में विरला मंदिर भगमार में बैंके डेश्वर को समर्पित है जो 2000 टन सफेद राजर्थाने संगमनमर से बना है या 280 फिट उची पहाड़ी पर निर्मित है जिसे नौवत पहाड़ या काला पहाड़ कहा जाता है हैदराबाद का विरला मंदिर भारत का लोकपिडिये मंदिर है या देश भर में कई विरला मंदिर है जो विविन हिंदू देवताओं जैसे राधा कृष्ण, सरस्वती, सिव विष्णू, राम, लक्ष्मी, नरायन और वंकेडेस्वर आधी को समर्पित है या मंदिर विरला मंदिर परिवार द्वरा अस्थापित किया गया इसलिए इन्हें विरला मंदिर के नाम से भी जाना जाता है हैदराबाद में विरला मंदिर भगवान को बैंकेडेस्वर को समर्पित है जो हजार टन सफेद राजस्थानी संग्मर्मर से बना है इस सांदार मंदिर के परिशर में कोई भी मंदिर की घंटी नहीं है संग्मर्मर पर या जटिर नक्मर्मर की सुन्दरता को निखारती है या मंदिर हुसैन सागर जिल के पास इस्तित है आप पहाडी और सिस से जिल और सहर के भव्वे दर्षनों का अनंद ले सकते है या चारो और रंगीन गुलाव और हरे घाज मैदान मंदिर की प्रमंड को सांदार बनाता है या मंदिर के परिशर में एक दुकान भी है विरला मंदिर में सम्मंदित बिविन धार्मिक किताब एवम लोग करती है मिल सकती है इस मंदिर में सुबा या साम ब्रह्मन करना अदभुत अनुवव करता है या विरला मंदिर के अंदर कैमरा वैग और मोबाइल एलाव नहीं है वर्जित है मंदिर समय सुबा साथ बजे दोपहर बारा बजे तक और साम तीन बजे से रात्री नौ बजे तक अस्थान दर्शन नगर कलोनी नौवत पहाड हुसेन सागर जील के पास और हम सब दोस्तों अब हम सब चलते हुए जो की मैंने आपको पूरा हिश्ट्री बता दिया हूँ तो आप सब जरूर देखे हुँगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें चाइनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों ये देखिए गाड़ी जो की बहुत ही जादे चड़ाई है तो हम सब दोस्तों अब थोड़ा चलते हैं घर की रूम की ओर तो आप सब ये देखिए कितना अच्छा ये मूर्ती है जो की आप सब कॉमेंट करके बताइए ये क्या चीज़ का मूर्ती है कौन से भगवान का मूर्ती है और तो दोस्तों चलते हैं दोस्तों देखे दोस्तों सब घूम लिये थे और अभी चल नहीं है तो कुछ अच्छा खासा घुलकुंडा वाला भ्यूज नहीं आए तो आप सब करके देखिए उस वीडियो को जो की घुलकुंडा का वीडियो अभी जो है बहुत ही कम जा रहा है तो आप सब देखके जरूर मतलब लाइक करें जरूर आज चाइनल को जरूर सब्सक्राइब करें गुलकुंडा वाला वीडियो को चाइनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तभी ऐसा अच्छा चाना है चलिए दोस्तों अभी हम सब बिर्ला मंदिर गया हुए थे आप सब को पता ही है जो कि इस वे यह कवा आ बाइन रहे और मैं अभी जो है ना है थरावास से अब निकल लहाँ तो इस से आगे की जर्णिंग जो होगी है थराबाद की होगी देखे गाइस कितना सुन्दर लग रहा है यहां का जग जगाता हुआ मोसम तो अभी हमसे बस पकड़ने चल रहा है और यह देखे कितना सुन्दर लग रहा है यहां का पूरा लाइटिंग किया हुए लाइटिंग इतना मस्त यहां पे किया हुआ है जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है यहां का लाइटिंग तो चलिए दोस्तों हम सब उस पार होते हैं और बस पकड़ते हैं जो कि हम सब को सीकंद्राबाद भी जाना है तो चलते हैं अभी कि इस वीडियो को यह पर एंड करते होप करता को वीडियो अच्छी ले लाइक करें चाइनल को सब्सक्राइब करें और कॉमेंट करके जरूर बदाई जे बिर्ला मंदिर आप तो वो कैसा लगा इस पार्ट में भी कोई इस पूरे वीडियो में खोड़ा सा भी पात अच्छा लगाओ तो जरूर कॉमेंट करें जैहिन जैवाद